Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
ये क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं कि हम लोग थ्री वायर्स का बात कर रहे हैं। क्वेश्चन आप figure में देखा था आपको पता चल जाएगा। एक PQ है, एक PR है, एक PS है, ठीक है। इधर PR वर्टिकल है, ये PQ and PS क्या है, PQ and PS क्या है, एक थीटा एंगल में है, लेट्स सपोज थीटा एंगल में है। Okay, the wires are of the same materials, wires क्या है, सेम मटेरियल का है and same cross sectional area का है। मिडिल वन क्या है, बस वर्टिकल है। हम लोग को क्या निकालना है, एक एक वायर का ऊपर कितना लोड होगा ये हम लोग को निकालना है। मतलब बेसिकली हम लोग को एक एक वायर में जो इंटरनल फोर्स है, जो टेंशन है, वो हम लोग को निकालना है। ओके, पहले ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हम लोग इसका एक डायग्राम बनाते हैं। ओके ओके हम लोग डायग्राम बनाएंगे, उसके बाद हम लोग ये अच्छा से एक्सप्लेन कर पाएगा। ओके, ये हम लोग को बोला है कि ये जो PR है वो ए डिस ए लेंथ का है। ओके, PR क्या लेंथ क्या है, ए है। ये हम लोग को बोला गया है कि ये जो डिस्टेंस है बी है, ये जो डिस्टेंस है बी है। ओके, इतना हम लोग को बोला गया है। अभी ये है मेरा डायग्राम, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग एक्सप्लेन करके करके जाएंगे। ओके, ये है हम लोग का इनिशियल पोजिशन। इधर हम लोग एम जी हैंग किया था, ठीक है। ये जो पॉइंट है, ये P करके जो पॉइंट है ना, इधर हम लोग इनिशियली एम जी हैंग किया था, लेकिन हम लोग को पता है कि ये एम जी के वजह से क्या होगा, इसमें टेंशन टेंशन प्रोड्यूस होगा। ये टेंशन के वजह से क्या होगा, इंटरनल फोर्स जो प्रोड्यूस हो रहा है इसके वजह से क्या होगा, एक स्ट्रेन होगा। ओके, तब स्ट्रेन हुआ और ये क्या हुआ, इलोंगेट हुआ। स्ट्रेन हुआ और ये वायर्स क्या हुआ, इलोंगेट हुआ और इलोंगेट करके अभी ये पोजीशन में आ गया। ये जो डॉटेड लाइन से आपको दिखा रहे हैं, ये पोजीशन में अभी वायर है। वायर ऐसे था, अभी क्या हो गया, ऐसे हो गया। ओके, अभी क्या है, वर्टिकल से थीटा, पहले हम लोग लिया था कि थीटा एंगल में है वर्टिकल से, ये P Q and P S wires ऐसे हो गया। अभी भी ये थीटा क्या होगा, सेम होगा। ओके, इतना हम लोग मान के चलते हैं। और ये क्या है, delta L one and L two, हम लोग को पता है कि इसका लेंथ कितना था, इसका लेंथ ये है, इसका लेंथ ये है। अभी क्या हुआ, इतना इसका इलोंगेशन हुआ, ये वायर का इलोंगेशन कितना हुआ, इतना इसका इलोंगेशन हो गया। देखो डेल्टा एल वन का इलोंगेशन इसका हुआ, डेल्टा एल टू का इलोंगेशन PQ को हुआ है। ओके, तो ये जो छोटा सा डायग्राम है ना, ये जो छोटा सा डायग्राम है, इसमें हम लोग ये टी वन टी टू ये सब क्या है, ये PQ का टेंशन है, PQ का टेंशन है और टी टू क्या है, ये PS में टेंशन है। ओके, ये जो छोटा से है ये delta L one delta L two, ये इंक्लूडिंग वाला ये वाला पार्ट हम लोग इधर कॉपी करके लिखा है। ओके, इधर हम लोग ये ऐसे इधर ड्रॉ किया है। अभी हम लोग देखते हैं ये P पॉइंट में क्या क्या फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं। ओके, ये मैं आपको एक डायग्राम बना के दिखा देता हूँ। ओके, ये हम लोग का पहले वाला जो है एक ये P पॉइंट है, तो इधर से एक टी टू इधर ऐसे एक्ट कर रहे और एक टी वन इधर से ऐसे एक्ट कर रही है, थीटा डिग्री एंगल पे है। ओके, ये P पॉइंट है। ओके, ये ये फोर्सेस को हम लोग आराम से रिसोल्व कर देंगे। ओके, ये इधर ऐसे T1, ये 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 क्या है, ये थीटा एंगल है, ठीक है, this is T2, this is T1। Okay, therefore हम लोग को पता है ये क्या होगा, ये it is nothing but T1 cos theta होगा plus T2 cos theta. Okay, resolve करेंगे तब ये से हॉरिजॉन्टली भी दो आएगा, हॉरिजॉन्टली कैसे आएगा, ये पॉइंट से ऐसे आएगा और एक ये पॉइंट से एक ऐसे भी आएगा। ओके, इधर हम लोग बोल सकते हैं कि ये T2 sin theta है और ये T1 sin theta है। देयरफॉर इधर हम लोग कंसीडर करते हैं कि एक एक करके कंसीडर करते हैं, ये जो पॉइंट P है उसमें हॉरिजॉन्टल इक्विलिब्रियम हम लोग अगर कंसीडर करें तो हम लोग को पता है कि horizontal equilibrium T1 sin theta is equal to T1 sin theta is equal to T2 sin theta. Okay, therefore इधर से हम लोग को मिल रहे हैं T1 is equal to T2। ये हम लोग याद रखेंगे, इसको हम लोग डालेंगे equation one, T1 is equal to T2 है। ओके, और हम लोग इधर वर्टिकल इक्विलिब्रियम जब हम लोग देखते हैं, वर्टिकल इक्विलिब्रियम, ये हॉरिजॉन्टल इक्विलिब्रियम है, हॉरिजॉन्टल इक्विलिब्रियम हम लोग अबाउट P हम लोग देखते हैं। अभी हम लोग वर्टिकल देखते हैं, vertical equilibrium. Okay, vertical equilibrium में क्या होता है कि इधर हम लोग को पता है P में अपवर्ड फोर्सेस क्या क्या है, T1 cos theta and T2 cos theta। एक नीचे क्या फोर्स है, इधर हम लोग को पता है mg हैंग करके रखे हैं हम लोग P में। देयरफॉर जो upward is equal to downward हो जाएगा। Therefore T1 into cos theta plus T2 into cos theta is equal to mg हो जाएगा, is equal to mg। Okay, T1 cos theta plus T2 cos theta is equal to mg. We know that T1 is equal to T2. We know that T1 is equal to, sorry, ये जो T2 है वो T2 हम लोग ये ले रहे हैं, ये जो डायग्राम है हम लोग थोड़ा सा चेंज करते हैं, ये T1 है, ये T2 है, ये और ये T3 लेते हैं। ओके, हम लोग इधर तक ऐसे लेके चला है तो आपके हिसाब से ले सकते हैं। Therefore T1 plus T2 is equal to cos theta, ये T1 is equal to T2 हम लोग मार्क कर देते हैं, इज इक्वल टू T है। देयरफॉर हम लोग को इधर लिख पाएगा 2t cos theta is equal to m into g, 2t cos theta is equal to m into g, simple. If okay, ये हम लोग ये दोनों इक्वेशन हम लोग याद रखेंगे, 2t cos theta is equal to m into g। अभी हम लोग देखते हैं delta L1 and delta L2, PR and PQ, ये जो PQ जो इलोंगेशन है, PQ जो वायर है, इसका इलोंगेशन हम लोग लेते हैं delta L2। Okay, let the elongation, elongation in Elongation in जो PQ wire हुआ है, PQ हम लोग डेल्टा L2 लेते हैं एंड इलोंगेशन इन PR जो वायर है, जो वर्टिकल वायर है, वो हम लोग लेते हैं delta L1। Okay, delta L1 लेते हैं। इधर हम लोग ये इसमें अगर हम लोग देख रहे हैं, ये हम लोग को पता है थीटा है और ये क्या है, ये डेल्टा L1 है। तो हम लोग को इधर बोल सकते हैं कि डेल्टा L1 क्या है, डेल्टा L2। इधर हम लोग कोस थीटा अगर ले रहे, cos theta from that uh, triangle, cos theta is equal to adjacent side divided by hypotenuse है, that is delta L2 divided by delta L2 divided by delta L1. Therefore delta L2 is nothing but delta L2 हम लोग को बोल सकते हैं that is uh, elongation in PQ, elongation in PQ is equal to delta L1 elongation into vertical elongation in vertical wire into cos of the angle cos theta. Okay, and uh, हम लोग अगर लेते हैं A and Y be the cross sectional area and Young's modulus, A and Y be the cross sectional area and Young's modulus, uh, okay, तो हम लोग बोल रहे हैं कि अगर वो सब है तो हम लोग को बोल सकते हैं कि इधर से हम लोग को क्या बोल पाएगा, हम लोग we know that T क्या है, डेल्टा L क्या है। ओके, जो PQ का इलोंगेशन का लेंथ हम लोग को पता है कि PQ का इलोंगेशन का क्या लेंथ, मतलब इक्वेशन क्या है, delta L two. Delta L2 is nothing but tension, tension in tension in two क्या है, टेंशन इन PQ क्या है, T हम लोग लिया है, T divided by area, T divided by area into Young's modulus into actual length, into actual length है, into actual length. इधर हम लोग it is equal to nothing but okay okay, हम लोग को L का वैल्यू हम लोग को मिलेगा कि it is nothing but A cos A sec theta from A sec theta from geometry हम लोग को बोल सकते हैं delta L two is equal to T divided by A Y into A sec theta. Similarly delta L one क्या होगा, delta L one is equal to T three divided by T three divided by A Y into A cos theta. उसका लेंथ क्या होगा, actual length is nothing but A cos theta. Okay, तो हम लोग को मिला है कि delta L two is equal to delta L two is equal to delta L one into cos theta. ये हम लोग delta L one into cos theta. Okay, तो इधर से हम लोग को it is equal into A cos theta हम लोग को मिल रहे। देयरफॉर हम लोग को बोल सकते हैं कि देयरफॉर इधर से हम लोग को मिल जा रहा है कि T is nothing but T is equal to T three into cos square theta. ये हम लोग दूसरा साइड लेकर जाएंगे तो हम लोग को मिलेगा T is equal to T three into cos square theta. ये हम लोग को कहाँ से मिला, डेल्टा एल वन हम लोग को पता है कि T three divide by A Y into उसका लेंथ है, उसका एक्चुअल लेंथ हम लोग को पता है कि कितना है, उसका actual length is equal to अगर हम लोग ए ले रहे तो आ, उसका ए ले रहे तो इसका क्या होगा, ए इंटू कोस थीटा होगा। ऐसा हम लोग को डेल्टा एल टू का डेल्टा एल टू का इक्वेशन मिला है। ये इक्वेशन से, ये दोनों से हम लोग को मिल रहा है कि T is equal to T three into cos square theta, T is equal to T three into cos square theta. Okay, तो ये first and second equation that is इधर हम लोग जो याद करने के लिए बोला था two T cos theta is equal to M G और ये T is equal to T three cos square theta, ये दोनों हम लोग इधर इक्वेट कर रहे थे तो हम लोग को मिल रहा है कि we get T two is equal to T two that is sorry T three is equal to T three क्या है, it is nothing but M G divided by one plus two cos cube theta. ये कहाँ से मिला हम लोग को, ये कहाँ से मिला, two T cos theta is equal to M G और T is equal to T three cos square theta. ये दोनों सॉल्व करने से हम लोग को टी थ्री का वैल्यू मिलेगा, T three is equal to T two T का जगह हम लोग पुट करेंगे two T, two two T का जगह हम लोग क्या पुट करेंगे, टी के जगह हम लोग पुट करेंगे टी थ्री को स्क्वायर थीटा। ऐसे हम लोग को टी थ्री का वैल्यू इधर मिल जाएगा M G divide by one plus two cos cube theta, one plus two cos cube theta. Therefore इधर हम लोग को बोल सकते हैं कि इधर एक्चुअली एक प्रॉब्लम है, ये टू टी कोस थीटा क्या था, हम लोग ये दोनों का, ये जो दोनों का बस कैलकुलेट किया था, लेकिन इधर हम लोग को पता है एक टी थ्री भी है, एक टी थ्री भी इसका वर्टिकल इक्विलिब्रियम के लिए हेल्प कर रहे हैं। देयरफॉर हम लोग इधर एक्चुअली टी थ्री लेना चाहिए। Okay, T three plus two T cos theta is equal to M G होगा। इधर क्या है, इट इज इक्वल टू, इधर हम लोग टी थ्री भी ऐड करना चाहिए। ये दोनों सोल्व करने से हम लोग को T three is equal to M G divide by one plus two cos cube theta मिलते हैं। तो ये टी थ्री का वैल्यू इधर डाल के हम लोग अगर टी के लिए सॉल्व कर रहे हैं, टी क्या है, it is T one is equal to T two is equal to क्या मिलेगा हम लोग को, it is equal to M G into cos square theta divided by one plus two cos cube theta मिल जाएगा, one plus two cos cube theta मिल जाएगा हम लोग को। ओके, तो T three, T two, T three हम लोग को मिला, T one and T two हम लोग को मिला। तो ये पूछा था, हर एक का लोड पूछा था हम लोग को, ये सबका वैल्यूज हम लोग को मिल गया है।